हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे कक्षा छः की worksheet नंबर 20, जो कि 14 सितंबर 2021 की worksheet है और आज का विषय है vigyaan. और आज हम पढ़ेंगे विद्युत फ्यूज के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। फ्यूज़, जब भी ज़रूरत से ज़्यादा विद्युत करंट फ्यूज़ से होकर गुजरता है तो यह जल कर टूट जाता है और इस अत्यधिक करंट को आगे विद्युत पथ में जाने से रोक देता है। इसलिए यह एक अत्यधिक अत्यधिक करंट विद्युत उपकरण जैसे पंखा, टीवी, वॉशिंग मशीन आदि तक नहीं पहुंच पाता। देखो होता क्या है ना, जब भी हमारे घर में जितनी करंट आनी चाहिए उससे ज़्यादा अगर बिजली आती है तो जहां हमारा मीटर लगा होता है उसके पास ही एक और चीज़ लगी होती है जिसको हम कहते हैं फ्यूज़। तो जैसे ही ज़रूरत से ज़्यादा विद्युत हमारे घर में आने लग जाती है तो ये फ्यूज़ जो है वो टूट जाता है और इस वजह से बिजली वहीं पे रुक जाती है और हमारे पूरे घर की जो बिजली है वो चली जाती है। हमें वहाँ पे दूसरा फ्यूज़ लगाना पड़ता है या फ्यूज़ को रिपेयर करना पड़ता है, तब जाके बिजली आती है। अब इससे होता क्या है, फ़ायदा क्या होता है कि जैसे ही फ्यूज़ टूटेगा तो ये जो एक्स्ट्रा बिजली थी वो हमारे घर में नहीं आ पाएगी। इस वजह से हमारे घर के जितनी भी अप्लायंसेज हैं, जितने भी सामान हैं जो बिजली से चलते हैं, चाहे वो पंखा है, टीवी है, वॉशिंग मशीन है, ये सारी सुरक्षित रह जाएंगी। लेकिन अगर हम अपने घर में फ्यूज़ नहीं लगाते हैं और बाई चांस किसी दिन ज़्यादा बिजली आने लग जाती है तो उस दिन क्या होगा, क्योंकि हमारे घर में ज़्यादा बिजली आ जाएगी और ये ज़्यादा बिजली जो जितने भी चीज़ें हैं, टीवी, पंखा, फ्रिज, वॉशिंग मशीन, ये कोई भी एक्स्ट्रा बिजली नहीं ले पाती हैं और ये सारे के सारे सामान ख़राब हो जाएंगे, वहीं पे ब्लास्ट हो सकते हैं, ख़राब हो जाएंगे। तो इस तरीके से हम फ्यूज़ को एक सेफ्टी की तरह लगाते हैं कि जैसे ही एक्स्ट्रा बिजली आएगी सिर्फ फ्यूज़ टूट जाएगा, बाकी सारी चीज़ें हमारी सुरक्षित रह जाएंगी। ठीक है, इसकी वजह से कई उपकरण जलने तथा ख़राब होने से बच जाते हैं। फ्यूज एक पतले धातु के तार का बना होता है और एक सुरक्षा उपकरण के रूप में विद्युत उपकरणों को अत्यधिक करंट के प्रभाव से बचाता है। यानी जब भी एक्स्ट्रा करंट आने लग जाता है तब फ्यूज़ खुद टूट जाता है और बाकी सभी चीज़ों को बचा लेता है। ठीक है, अब इसके बाद देखो एक यहाँ पे हमें क्रियाकलाप दे रखा है, ध्यान से देखना, ये है बल्ब ए और ये है बल्ब बी। आपसे पूछा ये है कि दिए गए चित्र में बताओ कि कौन सा बल्ब फ्यूज्ड है और क्यों, यानी दोनों बल्ब में से कौन सा बल्ब फ्यूज़ है। तो अगर ध्यान से आप तंतु देखो तो ये बीच का जो तंतु है बिल्कुल सही है, जबकि यहाँ पे जो तंतु है बीच में इस साइड में टूटा हुआ है। अब ध्यान से देखो इसे। अब क्योंकि यहाँ पे तंतु टूटा हुआ है तो बिजली तो प्रवाहित नहीं हो पाएगी, इस वजह से ये जो बल्ब ए है वो नहीं चलेगा, ये फ्यूज़ हो चुका है। ठीक है, अब इसका आंसर मैं आपको लिख के दिखा देती हूँ कि आप यहाँ पे क्या लिखेंगे।
तो आप यहाँ पे ये लिखेंगे कि बल्ब ए फ्यूज़ है क्योंकि इसका तंतु टूट गया है, ठीक है। अब आके देखो, हमें संकेत बॉक्स में दे रखा है कि फ्यूज़ बल्ब का मतलब है बल्ब के तंतु का खंडित होना, यानी इस तंतु का टूट जाना। बल्ब का तंतु खंडित होने के कारण विद्युत सेल के टर्मिनलों के बीच विद्युत धारा का परिपथ टूट जाता है। जैसे ही परिपथ टूटेगा तो खंडित जो तंतु है इसे विद्युत धारा प्रवाहित ना होने के कारण यह जो बल्ब है वो नहीं जलेगा। बल्ब को जलने के लिए क्या होना चाहिए कि जो परिपथ है ये पूरा होना चाहिए। अगर ये परिपथ कहीं से भी टूटा है तो उस केस में परिपथ क्योंकि टूट चुका है तो बल्ब नहीं जलेगा, ठीक है। क्या आप जानते हैं हवा विद्युत रोधक है? देखो, जो हमारे आसपास जो हवा है ये विद्युत रोधक है, इसका मतलब हवा के अंदर से विद्युत धारा प्रवाहित नहीं हो सकती है। अब मान लो कि अगर विद्युत धारा हवा से प्रवाहित हो सकती तो क्या हम में से कोई भी जिंदा बचता? नहीं बचता, क्योंकि हर जगह हर जगह हर तरफ हवा में करंट करंट और करंट ही होता और वो सारा करंट हमारी बॉडी पे, पशु पक्षियों पे, पेड़ पौधों पे लगता और कोई भी इससे बच नहीं पाता, यानी ये स्थिति हमारे लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक होती। अब देखिए यहाँ पे पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित का सही मिलान करें। तो चलो शुरू करते हैं। पहला हमें एक्सप्लेन कर रखा है कि सेल का समूह, सेल के समूह को कहते हैं बैटरी, तो इसलिए इसके आगे मैं लिख देती हूँ डी, ठीक है। अगला है वह उपकरण जो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदल देता है। तो रासायनिक ऊर्जा में को विद्युत ऊर्जा में बदलने का काम करता है सेल, यानी इसका आंसर आ जाएगा एफ। उसके बाद तीसरा है अपने अंदर से विद्युत धारा को प्रवाहित होने देता है। तो ऐसी चीज़ जिसके अंदर से विद्युत धारा प्रवाहित हो सकती है उसे कहते हैं विद्युत चालक, तो इसका आंसर आ जाएगा ई। चौथा है अपने अंदर से विद्युत धारा को प्रवाहित नहीं होने देते, इसको हम कहते हैं विद्युत रोधक, इसका आंसर आ जाएगा सी। इसके बाद पांचवा है विद्युत धारा से प्रवाह, विद्युत धारा के प्रवाह से दीप्तिमान हो जाता है। तो जैसे ही विद्युत धारा का प्रवाह होता है तो कौन सी चीज़ दीप्तिमान होती है? वो है फिलामेंट, यानी बल्ब का तंतु। इसका आंसर आ जाएगा बी। और लास्ट है एक सरल युक्ति जो विद्युत परिपथ को जोड़ या तोड़ सकती है। तो विद्युत परिपथ को तोड़ने या जोड़ने के लिए जिसका भी इस्तेमाल किया जाता है उसे कहते हैं स्विच, यानी लास्ट का आंसर आ जाएगा ए, ठीक है। तो इस तरीके से अब मैंने तो सिर्फ D F E C B A ये लिखा है, आप इसका पूरा लिखेंगे। जैसे डी के सामने बैटरी है तो यहाँ पे आप बैटरी लिखेंगे, एफ का मतलब क्या है सेल, तो यहाँ पे आप सेल लिखेंगे, ई का मतलब क्या है विद्युत चालक, तो यहाँ पे विद्युत चालक लिखेंगे। इस तरीके से आप पहले प्रश्न को हल कर लेंगे, ठीक है।
अब दूसरे प्रश्न में कहा है कि निम्नलिखित के चिन्ह बनाओ, तो यानी हमें इसके निशान सिंबल बनाने हैं। पहला है सेल। तो सेल के लिए हम क्या करते हैं, दो तरफ से तार आ रही है, एक तरफ से बड़ा वाला सिरा और एक तरफ से छोटा वाला सिरा, ये निशान होता है सेल का। अब ऐसे ही कई सारे सेल को आपस में हम जोड़ दें तो बन जाएगी क्या, बैटरी। ठीक है, तो ये निशान हो गया बैटरी का। अब देखो बल्ब के लिए आप क्या करेंगे, दो साइड से आ रही हैं तारे और बीच में ये बना देंगे बल्ब। स्विच ऑन है तो दो तरफ से आ रही हैं तार और बीच में ये है स्विच। स्विच ऑन है तो ये जुड़ा हुआ होगा, अगर स्विच ऑफ है तो इसको हम खोल देंगे। इसका मतलब ये आपस में टच नहीं हो रहा है, परिपथ अभी जुड़ा नहीं है और विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होगी। तो बेटा ये थी आज की हमारी Science की worksheet. आई होप आपको ये worksheet अच्छे से समझ में आ चुकी होगी। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.